Hello students, welcome back to our YouTube channel Aryan study success point. तो हेलो बच्चों, एक बार फिर से हमारे YouTube channel Aryan study success point पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज का वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आ, class 10th का मैथ का वर्कशीट नंबर 10 और डेट जो है ये वर्कशीट 28/7/2021 का होने वाला है और इस वर्कशीट में हम लोग सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम के बारे में पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट्स, पहले आपको बता दें थोड़ा वीडियो लेंथी होने वाला है, तो आप लोग सिर्फ अगर जो वर्कशीट का सॉल्यूशन करना चाहते हैं तो आप लोग थोड़ा वीडियो को बढ़ा के देख लेना और वहाँ से वर्कशीट समझ के कर लेना। थोड़ा हम सब कॉन्सेप्ट जो है फार्मूला कैसे आया ये हम समझाएंगे। अगर जो आप, हम तो बोलेंगे आप लोग पूरा समझना क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस भी दिया हुआ कैसे करना है, तो आप लोग ये भी चीज़ों को समझोगे। अगर जो आंसर करोगे तो थोड़ा सा वीडियो को स्किप करके आगे बढ़ा के आराम से देख के आंसर समझ के करना, ठीक है। तो बच्चों हम सबसे पहले सबका फॉर्मूला की बात करते हैं। यहाँ पे हमें शेप दे रखा है थ्री डी शेप। वॉल्यूम मतलब देखो यहाँ पे surface area and volume. Surface area मतलब होता है उसके सतह, जो चार, जैसे हम कर्व सरफेस एरिया निकालते हैं या लेटरल सरफेस एरिया बोलते हैं उसको, तो हम कब निकालेंगे चारों साइड का, जो हम खड़ा है अपने चारों साइड दिखेगा, मतलब एक रूम में खड़े हैं तो चारों दीवार दिख रहा है, तो चारों दीवार की जब हम एरिया निकालेंगे तो वहाँ पे हम कर्व सरफेस एरिया की बात करते हैं। अगर जो टोटल सरफेस एरिया की हम बात करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, ऊपर चारों दीवार भी आ जाएगा, साथ साथ नीचे पूरा एरिया, नीचे जो है फ्लोर का और ऊपर का एरिया, ठीक है। तो यहाँ पे टी एस से निकालते हैं। और वॉल्यूम मतलब क्या हुआ, जैसे आपका ये रूम में कितना स्पेस है, जैसे एक ग्लास में आप पानी लेके जा रहे थे, ग्लास में कितना पानी हटेगा, कैपेसिटी कितनी है ग्लास की पानी की रखने की, तो वो हम वॉल्यूम निकालते हैं, ठीक है। तुम्हें समझ में आ रहा है पहले फॉर्मूला हम इस्तेमाल कहाँ पे करेंगे, कहाँ पे वॉल्यूम का यूज करेंगे, कहाँ पे कर्व सरफेस एरिया का यूज करेंगे, कहाँ पे टी एस ए का यूज करेंगे, ठीक है, टोटल सरफेस एरिया का। अब वही हम एक एक करके दे रखा है। तो पहले क्यूब के बारे में बताया गया है। तो क्यूब क्या होता है बच्चों, क्यूब ये होता है जिसकी सभी साइड्स क्या होते हैं इक्वल, यानी कि उसके सभी एज भी इक्वल होता है। तो इसीलिए क्यूब जो वॉल्यूम ऑफ क्यूब होता है edge into edge into edge, मतलब A into A into A, तो ए का क्यूब, क्योंकि ए क्या है बच्चों, ए जो है ये है, ये इसका एज। फिर इसका C S A curve surface area, चार दीवार है देखो चारों बराबर होगा तो यानी कि फोर ए स्क्वायर, और टी एस ए ऊपर और नीचे दोनों भी आ जाएगा तो सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है। तो क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है, ए का cube, curve surface area of cube four A square, total surface area of cube six A square, ठीक है स्टूडेंट्स। इसी तरह से अब हम क्यूबॉइड की अगर जो बात करेंगे तो क्यूबॉइड मतलब जैसे आपका रूम देखोगे तो कभी क्या क्यूबॉइड शेप में होगा, लेंथ या नोटबुक बुक जो भी हो गया, तो उसमें क्या होता है, लेंथ भी होता है, ब्रेथ भी होता है, हाइट भी होता है। इस तरह से आप लोग अगर जो क्यूबॉइड देखोगे तो देखो हम थोड़ा कोशिश करेंगे आपके लिए बनाने का।
और इस तरह से आप लोग बना भी सकते हो, ठीक है। ये ये देखो, ये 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 देखो बन गया। तो ये जो है बच्चों, इसमें थोड़ा ये ये जो है, ये वाला, ये क्या है, लेंथ है, और ये जो है ये क्या है, ब्रेथ है, और ये जो है क्या है, हाइट है। तो इसमें इस तरह से चार लेंथ होगा, एक दो तीन चार, चार ब्रेथ होगा, एक दो तीन चार, और चार हाइट होगा, एक दो तीन चार, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अब इसकी वॉल्यूम की अगर जो हम बात करें तो वॉल्यूम मतलब length into breadth into height, तो L into B into H. Curve surface area की बात करें तो कर्व सरफेस एरिया आप ऐसे भी समझ सकते हो, क्यूबाइड एक रेक्ट, एक फेस देखेंगे तो रेक्टेंगल होता है। पहले पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल लिख लेना, टू ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेथ और इंटू में हाइट, ये ये चीज़ लिखा, ये एच को आगे लिख रखा है टू एच ब्रैकेट में एल प्लस बी, ठीक है। तो तुम ऐसे याद करोगे आसान रहेगा। टी एस से क्या होता है, टू ब्रैकेट में एल इंटू बी मतलब length into breadth plus breadth into height plus height into length, H L या एल एच आप लिख सकते हो, ठीक है बच्चों। तो ये हो गया हमारा दोनों का क्या, दोनों का फॉर्मूला। फिर अब दोनों में क्वेश्चन समय दे रखा है, क्वेश्चन समय दे रखा था बच्चों कि calculate the edge of cube if its volume is one thousand three hundred thirty one centimetre cube. एक क्यूब है जिसका हमें वॉल्यूम दे रखा है, जिसका हमें क्या दे रखा है बच्चों, वॉल्यूम दे रखा है, ठीक है। वॉल्यूम दे रखा है कितना, वॉल्यूम दे रखा है one thousand three hundred thirty one, तो इसका एज क्या होगा, तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या होता है, ए का क्यूब, तो ए का क्यूब दे रखा है वन थ्री थ्री वन, ठीक है बच्चों। तो ए का क्यूब दे रखा है वन थ्री थ्री वन, तो ये जो क्यूब है, क्यूब रूट है, यहाँ पे पावर थ्री, इधर आके क्यूब रूट बन जाएगा, root three into one three three one. और वन थ्री थ्री वन को देखोगे तो आप लोग ग्यारह इंटू ग्यारह इंटू ग्यारह करोगे तब आ जाएगा। तो इसे हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, इलेवन पे power three into cube root, और क्यूब है इधर जाके जब सोल्व करेंगे बच्चों तो क्या आएगा, पावर में आ जाएगा, three into one upon three होगा, थ्री से थ्री कट गया, इलेवन सेंटीमीटर बच गया, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस तरह से हम लोग किसी भी क्यूब का अगर जो वॉल्यूम दिया हुआ तो उसका एज हम लोग निकाल सकते हैं। अगला जो प्रश्न था कि एक बॉक्स है, एक क्यूबाइडल बॉक्स है जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दे रखा है, लंबाई 80 सेंटीमीटर है, चौड़ाई 40 सेंटीमीटर यानी कि 40 सेंटीमीटर है, हाइट 20 सेंटीमीटर है। तो how many sheet, how many square sheets of paper of side 40 centimetre are required to cover this box. और इस बॉक्स को हमें कवर करने के लिए कितने पेपर शीट की आवश्यकता पड़ेगी। एक स्क्वायर शीट है जिसका साइड 40 सेंटीमीटर है, तो कितने नंबर ऑफ शीट्स की आवश्यकता पड़ेगी। पहले तो हम निकाल लेंगे कि इस बॉक्स में हमें कितने सीट, कितने एरिया जो है शीट की आवश्यकता पड़ेगी, फिर एक शीट का कितना एरिया है वो निकाल लेंगे, दोनों को डिवाइड कर देंगे, नंबर ऑफ पेपर आ जाएगा।
तो पहले अब देखो हम ये बॉक्स बना रहे होंगे तो कवर कर रहे होंगे, तो हम कैसे कवर कर रहे होंगे बच्चों, चारों साइड भी कर रहे होंगे, ऊपर और नीचे चारों कर, मतलब हम टी एस ए का फॉर्मूला यूज करेंगे। तो T S A of box यानी कि क्यूबाइडल बॉक्स है तो इसका क्या होगा, two into L B plus B H plus H L, ठीक है। तो टू इंटू यानी कि two into eighty into forty plus forty into twenty plus twenty into eighty, overall solve करेंगे ये आएगा एक one eleven thousand two hundred centimetre square. देखो बच्चों जब भी वॉल्यूम की बात करना आप लोग, वॉल्यूम में L into B into H तीनों आता है, इसलिए हम उसमें ऐसा यूनिट में जैसे सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर क्यूब लगाएंगे, मीटर है तो मीटर क्यूब लगाएंगे, ठीक है। अगर जो एरिया मतलब टी एस से या सी एस से, उसमें सिर्फ लेंथ इंटू ब्रेड्थ को ही मल्टीप्लाई करते हैं, एक साथ एल बी एच को नहीं करते, इसलिए वहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर या मीटर स्क्वायर ही लगाना। एस आई यूनिट पे हमेशा ध्यान देना, नहीं तो सब चीज़ सही में भी आपका आंसर क्या होगा, गलत हो सकता है, ठीक है। तो एरिया ऑफ शीट अब देखो तो आ गया। अब एरिया ऑफ स्क्वायर शीट क्या होगा, क्योंकि स्क्वायर क्या होता है, side into side A into A, तो forty into forty sixteen hundred आ गया। अब ये दोनों को the number of sheet required, कितने शीट की आवश्यकता पड़ेगी, तो इसके लिए क्या करेंगे, ये दोनों को क्या कर देंगे स्टूडेंट्स, इसको इससे डिवाइड कर देंगे। पहले तो दो जीरो से दो जीरो कट गया, फिर वन हंड्रेड ट्वेल्व को सिक्सटीन से करेंगे तो सेवन सीट्स आंसर आ गया, ठीक है स्टूडेंट्स। तो I hope कि ये भी समझ में आ गया होगा। अब हम लोग कोन और सिलेंडर की बात करेंगे। तो कोन जो होता है स्टूडेंट्स, कोन, तो कोन तो देखो इस तरह से होगा, ये हमारा कोन है, ठीक है। थोड़ा हम इसका कलर जो है चेंज कर लेते हैं ताकि ये कहीं कंफ्यूजन नहीं हो। तो कोन जो था देखो जैसा आपको डायग्राम दिख रहा था, ये हमारा क्या है, ये इस तरह से हमारा क्या है, कोन है। तो कोन में देखो बच्चों क्या क्या होता है। कोन में तो एक तो जो है सीधा, इस तरह से जो सीधा आपका होगा यहाँ से यहाँ तक ऊंचाई, उसे हम एच बोलेंगे हाइट, और ये यहाँ से यहाँ तक आर आधा सर्कल है तो इसका आधा रेडियस होगा, पूरा डायमीटर। ये जो है टाइपर साइलेंट हाइट इसको बोलते हैं, इस तरह से तिर्यक तिरछा जो है इसको एल बोलते हैं, यानी कि साइलेंट हाइट। अब हमें आप लोग कमेंट में करके एल का फॉर्मूला बताओगे, जल्दी से जल्दी से कमेंट में करके बताना, और हम यहाँ पे फिर लिखेंगे भी, ठीक है। लास्ट में हम एल निकालने का फॉर्मूला भी बताएंगे, जब तक आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है, लास्ट में बता। तो एल उसके बाद तो ये हो गया। अब इसका वॉल्यूम जो होता है बच्चों वो क्या होता है, तो कोन का वॉल्यूम जो होता है वो होता है one upon three pi R square H, volume of cone. Curve surface area of cone होता है पाई आर एल। एल कैसे निकालना है बताए, कमेंट करके बताना, हम लास्ट में भी बताएंगे, जैसे फॉर्मूला करा देंगे तो, ठीक है। उसके बाद total surface area, total surface area होता है बच्चों पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर, ठीक है स्टूडेंट्स। तो I hope कि देखो ये आप कोन के बारे में, volume of cone, curve surface area of cone और total surface area of cone समझ में आ गया होगा, ठीक है बच्चों। अब थोड़ा हम एल की बात कर रहे थे, काफ़ी अब जो स्टूडेंट्स को नहीं समझ में आ रहा था कोई बात नहीं, यहाँ पे देखो एल देखो, अब अगर हम बनाए कोन दोबारा से स्टूडेंट्स, ठीक है, तो ये था। अब जब हम इतना देखेंगे, सिर्फ इतना पार्ट्स था, तो ये हमारा आर है, ये हमारा हाइट है और ये हमारा एल है। तो अब देखो आर ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, रेडियस जो होता है हाइट परपेंडिकुलर था। तो राइट एंगल ट्रायंगल में मान लो ये पाइथो ये हाइपोटेनस होता है, परपेंडिकुलर होता है, बेस होता है, तो कैसे निकालते हैं हम लोग, H square equal to P square plus B square. लेकिन यहाँ पे जो एच मतलब हाइपोटेनस यो क्या है, एल है, तो L square equal to H square plus R square. That means हम बोल सकते हैं कि जो एल जो है, एल इक्वल टू क्या होगा, H under root H square plus R square. तो R square plus H square, ये एल का फॉर्मूला हो गया। क्या था बच्चों एल का फॉर्मूला, एल निकालने का दोबारा से L equal to under root H square या आर स्क्वायर पहले लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, R square plus H square या H square plus R square. तो I hope कि देखो ये समझ में आ गया होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, उसके बाद था सिलेंडर की बात करेंगे। तो सिलेंडर मतलब क्या होता है कि घर में जो सिलेंडर है वो नहीं, थोड़ा जो सॉलिड शेप में होगा, सर्कुलर और सॉलिड शेप में इस तरह से, ठीक है। ये ये जो है हमारा क्या हो गया सिलेंडर। इसमें ये जो है क्या होगा, ये हाइट होता है और यहाँ से यहाँ तक ये जो है क्या होता है, रेडियस होता है। तो volume of cylinder pi R square H होता है, C S C of cylinder two pi R H और टी एस ए मतलब total surface area of cylinder two pi R bracket में टू पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एच होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आई होप ये भी समझ में आ गया होगा। उसके बाद क्वेश्चन दे रखा है कोन से रिलेटेड। तो कोन बोला how much ice cream can we put in a cone, कितना आइसक्रीम इसमें हम रख सकते हैं कोन में, जिसका रेडियस 3.5 सेंटीमीटर है, हाइट 12 सेंटीमीटर है। तो इसमें हम अब कितना रख सकते हैं, मात्रा बात करें, क्वांटिटी की बात हो रही है यहाँ पे, तो इसलिए हम वॉल्यूम का फॉर्मूला यूज करेंगे। और वॉल्यूम ऑफ कोन क्या आता है, one upon three pi R square H, मतलब वन अपॉन थ्री पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर स्क्वायर मतलब आर रेडियस हमें देखो दिया three point five, three point five into three, sorry three point five. अब पॉइंट हटाएंगे तो नीचे क्या आएगा बच्चों टेन, यहाँ से पॉइंट हटाए नीचे टेन, यहाँ से पॉइंट हटाए नीचे टेन। इसे देखो सोल्व कैसे आप लोग करोगे, थोड़ा सा हम बता देते हैं। सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, उसके बाद क्या था बच्चों सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, आफ्टर देन क्या था यहाँ से one upon three pi R square H, तो देखो हम यहाँ नहीं आ गया, हम दोबारा से लिख रहे हैं, दोबारा से one upon three pi R square, तो three point five, three point five into three point five into H into में बारह, पॉइंट हटाएंगे नीचे दस, पॉइंट हटाएंगे नीचे दस, थ्री से कट गया पहले देखो ये फोर पे, ठीक है, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, टू टू जा फोर, ठीक है बच्चों। यार यहाँ से फिर देखेंगे तो टू ये टू था ना, टू फाइव या टेन और फाइव सेवन या थर्टी फाइव। यहाँ से बच गया बाईस और सात, यहाँ पे टू ट्वेंटी टू बच गया और सेवन, ट्वेंटी टू को सेवन से करोगे वन हंड्रेड फिफ्टी फोर आ जाएगा, one hundred fifty four centimetre cube, क्योंकि यहाँ पे वॉल्यूम की बात हो रहा था। ये बोला what would the area of chart paper required to make a kaleidoscope of the length of 25 centimetre with the radius 3.5 centimetre. Kaleidoscope बनाना तो आप में आपको कितना पेपर की आवश्यकता पड़ेगी जब कैलेडोस्कोप की लंबाई 25 सेंटीमीटर है, उसका रेडियस 3.5 सेंटीमीटर है। अब आप बताओ बच्चों, जब कैलेडोस्कोप बनाओगे, एट्थ क्लास में पढ़े होंगे, एक्टिविटी था, तो उसमें आप पेपर कैसे लगाओगे, पेपर कैसे लगाओगे? ये कैलेडोस्कोप है, तो ये बताओ पेपर चारों साइड साइड लगाओगे इस तरह से, या फिर ये ऊपर नीचे भी लगाओगे? ऊपर नीचे ढक दोगे तो क्या कैलेडोस्कोप बनेगा? नहीं, सिर्फ चारों साइड लगाएंगे। और सिर्फ चारों साइड लगा रहे होंगे तो हम क्या निकालेंगे एरिया, कर्व सरफेस एरिया, ठीक है। तो इस तरह से ध्यान देना। तो इसलिए हम यहाँ पे कैलेडोस्कोप का पेपर निकालने के लिए सी एस एफ सिलेंडर का यूज करेंगे। और रेडियस हाइट हमें दे रखा है, सिलेंडर का C S A two pi, two pi R H. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे पॉइंट हटाएंगे, नीचे टेन, ठीक है, टू पाई आर एच, तो टू बाईस बटे सात था, थ्री पॉइंट फाइव था एच। यहाँ से देखेंगे बच्चों तो क्या था, देखो थोड़ा हम इसे अच्छे से अगर जो काट देते ताकि आप लोग कैलकुलेशन थोड़ा करने के लिए और अच्छे से सीख सको। बाईस बटे सात into radius three point five into में पच्चीस, पॉइंट हटाएंगे बच्चों नीचे टेन, ठीक है, टू फाइव जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, बाईस को, ठीक है, यहाँ पे फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, या बाईस को पाँच से करेंगे क्या आएगा बच्चों, एक one hundred ten, one hundred ten को फाइव से करेंगे five hundred fifty centimetre square आ गया, ठीक है स्टूडेंट्स। तो I hope कि ये समझ में आ गया होगा। उसके बाद देखो बात करेंगे हेमिस्फीयर का। तो हेमिस्फीयर क्या होता है बच्चों, हेमिस्फीयर स्फीयर का आधा होता है। जैसे आप पहले एक आप पूरा आपके पास बॉल है, तो ये क्या है, स्फीयर है। इस बॉल को आप लोग काट दोगे, यहाँ से देखो काटोगे चाकू से इस तरह से दो पीस में ऐसे बन जाएगा एक अलग, तो ये यही तो बनेगा इस तरह से, ये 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 देखो। तो क्या होगा बच्चों, पहले तो आपको हम स्फीयर का बताएंगे और इसमें हमें क्या होता है, सिर्फ रेडियस दिया होगा, ठीक है। तो स्फीयर का sir volume four upon three pi R cube, और क्योंकि हेमिस्फीयर का वॉल्यूम, जो हेमिस्फीयर होता है स्फीयर का आधा होता है, तो इसका volume two upon three pi R cube. कैसे, फोर अपॉन थ्री को टू से डिवाइड करो यानी कि वन अपॉन टू हो जाएगा, डिवाइड में उल्टा हो जाता है ना, तो ये कट जाएगा, कट गया तो क्या आ गया, क्या आ गया, टू अपॉन थ्री आ गया, तो two upon three pi R cube. इसका surface area four pi R square होता है, तो इसका आधा करेंगे तो पहले सरफेस एरिया मतलब ये पूरा आपको दिख रहा था, ठीक है। और सरफेस एरिया जब इसका मतलब इतना ही दिखेगा इसका, तो इसलिए हम इसमें हेमिस्फीयर में कर्व सरफेस एरिया निकालेंगे। तो curve surface area two pi r square, इसमें तो टी एस ए यही होगा, इसका टी एस ए लेकिन दिखेगा, टी एस ए मतलब ये भी पार्ट तो दिखेगा ऊपर का, ठीक है। तो इसका टी एस ए क्या हो जाएगा, three pi r square sphere का, ठीक है बच्चों। फिर हमें अब यहाँ पे दे रखा है question, find the T S A of area of hemisphere of radius seven centimetre. सात सेंटीमीटर रेडियस है एक हेमिस्फीयर का, तो उसका टोटल सरफेस एरिया निकालो। Total surface area three pi r square, मतलब थ्री इंटू बाईस बटे सात इंटू सात इंटू सात, सात से सात कट गया, बाईस को तीन से करोगे सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स को सेवन से करेगा ये आंसर आ जाएगा, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू और फोर फोर्टी सिक्स, ठीक है स्टूडेंट्स। उसके बाद जो था students, find the volume of sphere of radius eleven point two centimetre. एक स्फीयर का वॉल्यूम निकालना जिसका रेडियस क्या है ग्यारह पॉइंट दो सेंटीमीटर है। तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या होता है बच्चों, four upon three pi r cube, four upon three pi r cube. तो चार बटे तीन पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर क्यूब मतलब रेडियस को तीन बार लिखना है, यानी कि eleven point two into eleven point two into eleven point two. Overall solve करोगे ये आंसर आ जाएगा, ठीक है, कैसे करना है। उसके बाद आज का वर्कशीट का बेहद आसान सा चार प्रश्न था, तो उम्मीद करते ये भी समझ में आएगा आपको, आज का कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। बच्चों आप लोग को कैसा लगा और कितना समझ पा रहे हैं आप लोग कमेंट करके जरूर रिप्लाई करना, ताकि आप लोग कमेंट करते हो लाइक करते हो तो हमें मोटिवेशन मिलता है, ताकि हमारा जो कंटेंट है बच्चों को कितना इसका बेनिफिट मिल रहा है, बच्चे इतना किसका कितना इसका फ़ायदा उठा पा रहे हैं, ठीक है, ताकि हमें और ज़्यादा मेहनत करने का इच्छा करता और आपके लिए और ज़्यादा ज़्यादा अच्छे से कंटेंट प्रोवाइड कर सके। कुछ सजेशन देना चाहते हो तो प्लीज़ वो भी बताना। अब आज का वर्कशीट में चार बेहद आसान आसान सा प्रश्न दिया हुआ है, वो करेंगे। पहला हमें क्यूब का एज they रखा है, वॉल्यूम ऑफ क्यूब निकालना, फिर हमें दूसरे में वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड निकालना, तीसरे में T S C of cylinder निकालना जिसका रेडियस और हाइट दे रखा है, फोर्थ में सरफेस एरिया स्फीयर का निकालना जिसका रेडियस फोर्टीन सेंटीमीटर दिया हुआ है। तब हम देखो करेंगे, ठीक है। देखो सॉरी आपके लिए भी हम कर रहे हैं, यहाँ पे शायद दोबारा से हिंदी मीडियम का ही आ गया, कोई बात नहीं, आपके लिए भी हम करके बता रहे हैं।
यस, तो देखो बच्चों अब यहाँ से हम लोग करेंगे, वहाँ पे हिंदी मीडियम का ही आ गया था। सबसे पहले एज ऑफ क्यूब की बात करते हैं हम, एज ऑफ क्यूब, तो एज जो था, एज ऑफ क्यूब हमें दिया हुआ फाइव सेंटीमीटर, तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब निकालना था। तो ए का क्यूब मतलब five into five into five, one hundred twenty five centimetre cube, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन था वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड निकालना था। वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड क्या होता है, L into B into H, मतलब six into three into two, तो thirty six metre cube. Okay students, उसके बाद हम अगर जो बात करें तो हमें रेडियस ऑफ सिलेंडर निकालना था। तो रेडियस ऑफ सिलेंडर क्या होता है, टू पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एच, यानी कि टू पाई की value twenty two upon seven. Radius कितना हमें दिया था क्वेश्चन में आप लोग देखोगे तो radius two point eight given था, ठीक है। फिर ब्रैकेट में two point eight plus ten. अब देखो पहले हम ब्रैकेट में सोल्व करेंगे तो टू पॉइंट एट को टेन से प्लस करेंगे तो मैक्सिमम बच्चे लिख देते हैं थ्री पॉइंट एट जल्दी में, क्योंकि टू पॉइंट एट में टेन प्लस नहीं, ये हमें ब्रैकेट में नहीं, इसको हम कैसे लिखेंगे टू पॉइंट एट, ये तो ब्रैकेट में डेसिमल नहीं है इधर, तो जीरो प्लस टेन तो ट्वेल्व पॉइंट एट आएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। फिर इसे हम देखो इस तरह से सोल्व कर दिए, ठीक है। यहाँ से देखो क्या किए, पॉइंट हटाएंगे नीचे टेन आ गया, तो सेवन फोर या ट्वेंटी एट, और यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट एट हटाएंगे नीचे टेन। अब आपको पता है जब नीचे टेन है ना तो टेन टेन या हंड्रेड, तो सबको ऊपर वाले को मल्टीप्लाई कर दो, हंड्रेड नीचे दो जीरो है तो दो के बाद डेसिमल लगा देना, सबसे आसान, सबसे आसान तरीका है। तो सभी को मल्टीप्लाई करके आया two two five two eight upon hundred, फिर पीछे से दो के बाद पॉइंट लगा देंगे, ठीक है बच्चों। तो यहाँ से आ गया two hundred twenty five point twenty eight centimetre square. Square क्यों लगाया बच्चों, क्योंकि हम यहाँ पे सर्फ एरिया की बात कर रहे थे, क्या बात कर रहे थे, एरिया की, ठीक है। अगला जो प्रश्न था स्टूडेंट्स, रेडियस दे रखा है, रेडियस ऑफ स्फीयर गिवन है फोर्टीन सेंटीमीटर और सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर निकालना, surface area four pi R square, मतलब फोर इंटू पाई का वैल्यू बाईस बटे सात इंटू आर स्क्वायर मतलब फोर्टीन इंटू फोर्टीन, सात से फोर्टीन को काट दिया बच गया टू। अब मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी टू को फोर से करेंगे एट्टी एट, एट्टी एट को टू से फिर फोर्टीन से, तो एट्टी एट को और या तो इधर कर दिए फोर्टीन टू या ट्वेंटी एट, तो आंसर आ गया एट्टी एट को ट्वेंटी एट से करेंगे two four six four centimetre square, ठीक है स्टूडेंट्स। तो उम्मीद करते हैं आज का जो वर्कशीट का चार क्वेश्चन था ये भी समझ में आएगा आपको, और वर्कशीट भी पूरे अच्छे से समझ में आएगा। तो फिर मिलते हैं बच्चों अगली क्लास में, आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।